हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो फ्रेंड्स, मैं लेके आई एक नई कहानी, माँ का सम्मान। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आती है तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं कहानी माँ का सम्मान। अमित और सुमित गीता देवी के दो पुत्र पढ़ लिख कर उच्च पद पर कार्यरत थे। अमित पढ़ाई के लिए विदेश गया और वहीं का होकर रह गया। वहीं कोई भारतीय मूल की लड़की से विवाह कर लिया और छोटा सुमित भी शहर जाकर पढ़ाई कर रहा था और वहीं उसे जॉब भी मिल गई। फिर अचानक पिता चल बसे। अमित अकेला ही आया। पत्नी रमा और बच्चे विदेश में ही रहे। पिता की तेरहवीं तक तो रहा, फिर वह वापस चला गया। सभी रिश्तेदार एक एक करके वापस चले गए। एक पड़ोसन गीता जी को ढाढ़स बताते हुए कहती है, बहन, भाई साहब के जाने का दुख क्या कम था कि आपके बेटे भी आपसे दूर जा रहे हैं? अरे पति के बाद तो बच्चों का ही तो सहारा होता है। आपका एक बेटा तो पहले ही विदेश चला गया, बताओ, पढ़ने गया था और गृहस्थी बसा ली, फिर लौटा भी नहीं। लौटा भी कब? जब पिता ने आंखें मूंद ली। मैंने सुना है कि आपका छोटा बेटा भी शहर जा रहा है, क्या आप यहाँ अकेली रहेंगी और कैसे कटेगा आपका बुढ़ापा? क्या फ़ायदा ऐसी औलाद का जो बुढ़ापे में सहारा ना बन सके।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारी स्टोरी को लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आगे की कहानी। दूसरी पड़ोसन बोली, बहन, क्या बड़ा बेटा परिवार को लेकर नहीं आया? अरे आता तो हमें दिखाई नहीं देता। झट से दूसरी पड़ोसन बोल पड़ी, गीता बहन, मैं तो कहती हूँ छोटे के जाने से पहले उसकी शादी करवा दो, वरना वो भी शहर का ना होकर रह जाए। दूसरी पड़ोसन बोली, हाँ हाँ बहन, फिर बेटा शहर चला भी जाएगा तो बहू को अपने पास रख लेना, और बीबी यहाँ रहेगी तो कम से कम बीबी के बहाने आता जाता तो रहेगा, फिर भी कम से कम माँ की खोज खबर तो लेता रहेगा। सब अफसोस जताकर चली गई। पिता की मृत्यु के बाद के संस्कार कर अपनी आखिरी जिम्मेदारी निभाते हुए उनका बड़ा बेटा दूसरे दिन ही वापस विदेश जाने लगा। माँ ने कितनी मिन्नतें की, बेटा पहले तुम्हारे बाबा थे, पर अब मैं यहाँ अकेली कैसे रहूँगी, मुझे अकेला छोड़कर मत जाओ। बेटे ने अपने परिवार और अपने काम की दुहाई दी और पीछे मुड़कर भी नहीं देखा और चला गया। माँ ने तो पहले ही उससे उम्मीद छोड़ दी थी, पर जब वो अपने पिता के क्रियाक्रम में आया तो माँ को एक उम्मीद होने लगी जो उसने बेरहमी से तोड़ दी। दो महीने बाद माँ छोटे बेटे सुमित से बोली, बेटा मैंने कलेजे पे पत्थर रखकर तुम्हें पढ़ने के लिए शहर भेजा था, पर अब तुम भी शहर जाने से पहले एक मेरी ख्वाहिश पूरी कर दो। बेटा बोला, हाँ माँ बताइए क्या करना है। माँ बोली, मैं चाहती हूँ तुम शादी कर लो, ऐसा ना हो कि तुम भी अपने भाई की तरह। सुमित अपने भाई के व्यवहार के कारण अपनी माँ को और दुख नहीं देना चाहता था। उसने माँ की पसंद की लड़की संध्या से शादी कर ली। करीब दस दिन बाद सुमित बोला, माँ अब मुझे शहर जाना ही होगा, वरना ये नौकरी मेरे हाथ से चली जाएगी। आप चिंता मत कीजिए, मैं आपके खर्चे के लिए वहाँ से मनी ऑर्डर करता रहूँगा। पहले एक बार अपनी गृहस्थी बसा लूँ, फिर आपको भी वहाँ बुलवा लूँगा। तो क्या बहू भी तुम्हारे साथ चली जाएगी? हाँ माँ। अब वहाँ ये नहीं जाएगी तो मेरे लिए रोटी कौन बनाएगा? शहर का खाना भी बहुत महंगा हो जाता है, तो इससे तो मेरे साथ जाना ही होगा। बेटे के सुख में उन्होंने अपना सुख देखा और बेटे बहू को नम आँखों से विदा कर दिया।
समय बीता, माँ अकेली पुरानी यादों को याद करके मुस्कुराती और आंखों से आंसू बहा लेती। छोटा बेटा सुमित बीच बीच में चिट्ठियाँ भेजता रहता था और कुछ पैसे मनी ऑर्डर कर देता था, पर बड़ा बेटा तो जो गया तो कभी भी माँ की खोज खबर न ली। बड़ा बेटा पिता से लड़ झगड़ कर खूब मोटी रकम लेकर पढ़ने के लिए शहर चला गया था और फिर शहर से ही विदेश चला गया। इसमें माँ की ममता भी आड़े आ गई। बेटा तरक्की करे यही सोचकर पति को सहमत कर दो चार खेत बेचकर बेटे को पैसे दे दिए, जिसके गम में पिता ने बिस्तर पकड़ लिया। दूसरे बेटे को भी बाद में शहर पढ़ने के लिए भेज दिया। अब तो बस छोटे बेटे का इशारा था, वो भी शहर चला गया। छोटा बेटा भी कुछ समय बाद शहर की चकाचौंध में रम गया। काम की वजह से उसका गांव में आना जाना ना के ही बराबर था, पर छोटी बहू संध्या बीच बीच में वो सास से मिलने जरूर आती रहती। दो साल बाद छोटे बेटे के यहाँ बेटा हुआ तो किसी के ना रहने से ज़िंदगी रुकती नहीं है, तो माँ सब कुछ छोड़कर शहर आ गई। समय बीता, बड़ा भाई जिस देश में रहता था वहाँ मंदी का दौर आया। नौकरी से अमित को ब्रेक दे दिया गया। तब जाकर अमित को अपने देश की याद आई। माँ से अपने अधिकार और बंटवारे की मांग करने लगा। इस बात का पता जब छोटे भाई को लगा तो वो आया और बोला, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? आज तक आपने कोई फ़र्ज़ नहीं नहीं निभाया और अधिकार लेने चले आए। बड़ा बेटा बोला, तुम छोटे हो, तुम्हें इन सब बातों से क्या मतलब। छोटा बेटा बोला, याद है मुझे माँ ने पढ़ने के लिए बाहर भेजा था, आपने तो एक बार भी मुझसे नहीं पूछा कि तुम कैसे पढ़ रहे हो या कोई दिक्कत है। आपकी वजह से पापा बीमार पड़ गए और इस दुनिया से चले गए। उनके जाने के बाद भी आपको ना मेरी और ना माँ का ख्याल रहा, फिर आज आप यहाँ क्यों आए हो? दोनों भाइयों में बहुत बहस हुई। तब माँ बोली, किसे क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा ये मेरा फैसला होगा, तो जो आज तक फ़र्ज़ निभाता आया वही अधिकार भी पाएगा। अमित बोला, माँ मैं भी आपका बेटा हूँ, इस संपत्ति पे मेरा भी अधिकार है। बक्से में ताला लगाकर गले में चाबी टांग लेने से आप मुझसे कुछ छुपा नहीं लेंगी। आपने छोटे की पढ़ाई पर भी तो खर्च किया, फिर आप उसे सब कुछ कैसे दे सकती है? माँ बोली, अच्छा तो अब तुम्हारी नज़र मेरे संदूक पर है, अपनी कमाई का एक रुपया भी आज तक तुमने नहीं दिया और जब दिक्कत हुई तो माँ याद आ गई। मैं कहती हूँ निकल जाओ मेरे घर से। फिर माँ बोली, अरे जिसने अपने बाप को जीते जी बिस्तर पर डाल दिया हो, उसके मरने के दूसरे ही दिन बचे हुए पैसे लेकर निकल गया हो, उसे इस घर से अब एक मुट्ठी मिट्टी भी नहीं मिल सकती। अपनी भलाई चाहते हो तो चले जाओ यहाँ से, वरना वह चुपचाप वहाँ से चला गया। समय बीता, माँ के मन के घाव धीरे धीरे भरने लगे। कुछ दिन बाद माँ अपने गांव लौट आई। धीरे धीरे समय बीतने लगा। एक दिन छोटी बहू बोली, अम्मा बच्चों की पढ़ाई और इनकी नौकरी के कारण मेरा बार बार यहाँ आना नहीं हो पाएगा, क्या आप हमारे साथ नहीं चल सकती? आपकी सुख सुविधा में कोई कमी नहीं आने दूंगी। माँ अब कमज़ोर पड़ गई। बहू का सुझाव माँ को पसंद आया और वो बहू बेटे के साथ अपने उस बक्से को लेकर उनके साथ चल दी। शहर पहुंची तो उनके पोते पोती दादी के बक्से को देखकर आश्चर्य में कहते, दादी आखिर इस बक्से में है क्या जो आप इसे अपने साथ ले जाती हैं? खबरदार बच्चों, मेरे बक्से को हाथ मत लगाना, माँ बोली।
धीरे धीरे माँ का मन वहाँ लगने लगा। वह शांत और उदार मन से हर किसी से मिलती जुलती, बस अपने बक्से को किसी को भी छूने नहीं देती थी। उसकी चाबी भी उनके गले में बंधी रहती। आश्चर्य की बात तो ये थी कि उस बक्से को उन्हें कभी भी किसी ने खोलते हुए नहीं देखा था। कई बार छोटी बहू हंसकर पूछती थी, इस बक्से में क्या धरी हो माँ जी? कभी खोलो तो हम भी देखें कि कौन सा खजाना छुपा कर रखी हो। पोता पोती भी अक्सर उस बक्से को खोलने की जिद करते तो माँ यही कहती, सब कुछ तुम्हारा ही तो है, पर अभी इसे खोलने की बात मत करो, और बात टाल जाती थी। एक दिन माँ काफ़ी थकी हुई महसूस कर रही थी तो बहू को बुलाकर बोली, बहू एक बात कहूँ, अपने बच्चों को ऐसे संस्कार देना कि बुढ़ापे में कभी तुम्हारे साथ वो दगा न करें। अपने कलेजे के टुकड़े के लिए आज भी दर्द महसूस करती हूँ। अपने खून से जिसे सींचा था उसे कैसे भूल सकती हूँ। माँ जी, मैं आपके दर्द को समझ सकती हूँ। आप जेठ जी को याद करती हैं। मैंने तो अपनी ममता में कोई कमी ना छोड़ी, पर वो कैसे अपनी माँ को भूल गए। यह कहकर माँ सो गई। शाम होने पर छोटा बेटा आया। माँ को पूछा तो पत्नी बोली, माँ जी ने कहा था आज वो सोना चाहती है, रात के खाने पर उन्हें जगाया ना जाए। ऐसे कैसे माँ बिना खाए सोने चली गई। माँ, ओ माँ, चलो मेरे साथ एक रोटी खा लो। लगता है आज तुम्हें सबने परेशान किया, तभी तो बक्से को पकड़कर सोई हो। बेटे के बार बार कहने के बाद भी जब माँ ने जवाब नहीं दिया तो बेटा घबरा गया और उन्हें स्पर्श करके देखा। माँ का पूरा शरीर ठंडा हो चुका था। उसने पत्नी को आवाज़ लगाई। वह भाग कर देखने आई तो माँ के चेहरे पर एक संतोष का भाव था, मानो वो अगली यात्रा पर निकल रही थी। माँ को गांव ले जाया गया। वहाँ विधि विधान के अनुसार उन्हें तैयार किया और उनके गले से वो काली डोरी और चाबी निकाल ली गई। क्रियाक्रम समाप्त होने के बाद जब सब वापस आए तो छोटे बेटे ने वो काली डोरी से चाबी निकाली तो पत्नी बोली, बाकी के काम बाद में करना, पहले बक्सा खोलो, हमें दिखाओ इसमें क्या खजाना है। जैसे ही बक्सा खुलने लगा बच्चे आसपास खड़े हो गए। अरे ये क्या, पुरानी पोस्ट कार्ड, पुराने मनी ऑर्डर की रसीद और ये धुंधली होती हुई चिट्ठियाँ। इनमें से कुछ चिट्ठियों में स्याही भी फैली हुई थी, मानो किसी के आंसुओं ने उन्हें फैला दिया हो। ये सब आखिर किसकी चिट्ठियाँ हैं और इसे माँ जी इस बक्से में क्यों रखती थी? बहू ने पूछा। बेटे के हाथ कांप रहे थे, आंखों से आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे, मानो वो उन चिट्ठियों को पहचानता था। और क्यों नहीं पहचाने, क्योंकि वो सभी चिट्ठियाँ उसी ने माँ को लिखी थी। बेटा रोते हुए बोला, ये मेरी लिखी हुई चिट्ठियाँ हैं। जब बाबूजी बिस्तर पे थे और माँ ने मुझे पढ़ने के लिए शहर भेज दिया था। भाई ने तो पहले ही हमसे नाता तोड़ लिया था, इसलिए वक्त निकाल कर मैं माँ को चिट्ठियाँ भेजता रहता था ताकि उसे अकेलापन महसूस ना हो। कॉलेज के दिनों में मैं ट्यूशन पढ़ाकर माँ के लिए कुछ पैसे मनी ऑर्डर करता था, ये उसी की रसीद है। स्कूल से लेकर कॉलेज तक की पूरी पढ़ाई के दौरान जितनी भी चिट्ठियाँ मैंने माँ को लिखी, माँ ने वो सब आज तक संभाल के रखी थी। माँ, मैं तो ये सब भूल चुका था, पर आपने सब कुछ याद रखा। मेरे पाई पाई का हिसाब आप रखती थी, पर कभी भी जताती नहीं थी। लौट आओ माँ, कुछ वक्त और मेरे साथ बिताओ, कम से कम जी भर के मैं आपकी सेवा कर लेता। कैसा अभागा मेरा भाई है जो माँ के इस दर्द में शामिल ना हो सका और ना ही उन्हें अच्छी यादें दे सका।
पत्नी की भी आंखें भीग गई। आज उसे एहसास हुआ कि उसकी सास उसके लिए यादों का खजाना जो किसी भी संपत्ति से कम नहीं था छोड़ गई है। बच्चों की भी आंखें भर आई। वो कभी इस बक्से को तो कभी अपने पिता को देखते थे कि उनकी दादी उनके लिए ऐसा अनमोल खजाना छोड़ गई जो किसी भी बाजार में नहीं मिलता। बहू ने गौर से देखा, उन्हीं चिट्ठियों में एक चिट्ठी बड़े बेटे की भी थी जिसमें लिखा था, मैं वापस लौटकर अपने देश कभी नहीं आना चाहता। मैं आप लोगों की जिम्मेदारी नहीं ले सकता हूँ और न ही आपके थोड़े से पैसे और संपत्ति में मुझे कोई हिस्सा चाहिए। जो भी आप अपने छोटे बेटे को दे दीजिए और उसी से अपना काम चलाइए। माँ की कोई भी कड़वी याद मैं अपने साथ नहीं रखना चाहता। फाड़ कर फेंक दो इस चिट्ठी को। यादें अच्छी हो या कड़वी, माँ जी की है। मैं इसी बक्से में रहने दूंगी। कम से कम जीवन में यही सीख देंगी कि यह चिट्ठी। इतना कहकर पत्नी ने उस बक्से को बंद कर दिया। जैसे ही माँ की मृत्यु की खबर बड़े बेटे तक पहुंची, वह परिवार के साथ दरवाजे पर पहुंच गया और अपने हक की बात करने लगा। दोनों भाइयों में बहुत बहस हुई, बात पुलिस तक पहुंच गई। बड़े बेटे ने छोटे भाई पर इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने माँ का ध्यान नहीं रखा, जिसके कारण उनकी मृत्यु हो गई। बात हद से आगे बढ़ गई और छोटी बहू बोली, अरे जो अपनी माँ की मृत्यु पर भी मोल लगाए, ईश्वर कभी भी ऐसी औलाद किसी को ना दे। याद रखिएगा, आपको इन सभी बातों का भुगतान करना ही पड़ेगा। कल जब आपकी औलाद आपके साथ यही सब करे तब आपको माँ की अहमियत का पता चलेगा। तभी जेठानी भी बोल पड़ी, अपना ये प्रवचन अपने पास रखो, सीधी तरह से संपत्ति में आधा हिस्सा हमें दे दो, वरना कोर्ट कचहरी तक लड़ने की औकात नहीं है तुम्हारी। तभी छोटा भाई पत्नी से बोला, लेने दो इन्हें जो भी लेना चाहते, ऐसे लोगों का पेट कभी नहीं भरता। अरे जो बेटा माँ बाप को खा गया वह भाई को कौन सा चैन से रहने देगा। छोटी बहू बोली, नहीं जी, बात संपत्ति तक नहीं रही, अब माँ जी के सम्मान की बात हो गई है। ये कोर्ट तक जाने की बात करते हैं। अरे अब मैं इनको जेल तक पहुंचाऊंगी और इनका एक एक किया सबके सामने लाऊंगी। मेरी सास का अपमान किया है, अब ये बहू अपनी सास के अपमान का बदला लेगी। बक्से को लेकर पुलिस स्टेशन पहुंची, थानेदार को सारी चीज़ें दिखाई। उधर बड़ा बेटा भी रिपोर्ट लिखवाने थाने पहुंच गया। उसने पुलिस वालों को जब रिपोर्ट लिखने को कहा तो पुलिस वालों ने कहा, आपकी रिपोर्ट तो बाद में लिखी जाएगी, यहाँ तो आपके खिलाफ रिपोर्ट लिखी गई है। जब आपने ये लिखकर पहले ही कह दिया था कि आपके माता पिता की संपत्ति में से आपको कुछ नहीं चाहिए, तो अब आप अधिकार लेने कैसे आ सकते हैं। वह हैरान हो गया। पुलिस वालों ने जब पुरानी चिट्ठी बक्से से निकाल कर उसके सामने रखी तो दोनों पति पत्नी की आंखें खुली की खुली रह गई। तभी बड़ी बहू बोली, तुम इतने बेवकूफ़ कैसे हो सकते हो? तुमने अपनी माँ को ये सब लिख कर भेज दिया था। अरे अपनी बेइज्जती तो करवाई ही, साथ में मेरी भी नाक कटवा दी। अब चलो यहाँ से। जैसे ही दोनों जाने लगे तो पुलिस वालों ने कहा, आप ऐसे नहीं जा सकते, आप पर एफआईआर दर्ज करवाई गई है कि आपने अपनी माँ के साथ दुर्व्यवहार किया था। अब आपको माफ़ी नहीं मिल सकती। अगर आज आपको माफ़ कर दिया तो जीवन में न जाने आप जैसे कितने ही बेटे और भाई अपने माँ बाप को छलेंगे और पैसों के लिए उन्हें छोड़कर चले जाएंगे। दोनों माफ़ी मांगते रहे पर कुछ हाथ ना लगा, बल्कि काफ़ी हर्जाना भी चुकाना पड़ा। तब जाकर उन्हें एहसास हुआ कि माँ के रहते उन्होंने कभी उनकी कदर नहीं की। अब जाने के बाद अहमियत समझ में आई कि उन्होंने क्या गलती की थी। तो फ्रेंड्स, ये रही हमारी आज की कहानी। आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
कहानी हमें यही सीख देती है कि माँ बाप के रहते उनकी सेवा कर लेनी चाहिए, नहीं तो कर्मा ज़रूर लौट के आते हैं। तो friends, good bye, stay bless. प्रभु आपके चेहरे पे सदा मुस्कान बनाए रखे। Thank you, thank you for watching Charu blog Uttarakhand.